अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ hyderabadi mutton marag। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी बनती है और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। चलिए बिस्मिल्लाह कहते हुए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले थोड़े से तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने गरम मसाला लिया है, काली मिर्च, ज़ीरा और एक कबाब चीनी है, दो इंच दालचीनी और दो इलायची मैंने लिए हैं, लौंग नहीं जाते हैं इसके अंदर। और पीसने के लिए यहाँ पर मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च लिया है। आधा के जी मटन का बना रही हूँ तो इतना मसाला काफ़ी होगा।
अगर आप गोश्त ज़्यादा ले रहे हों तो मसाले की क्वांटिटी ज़्यादा कर लें।
और 10 से 15 बादाम और 10 से 15 काजू भी आपको पीस कर ले लेना है। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर लिया है एक पतीला और इसी के अंदर शामिल कर रही हूँ एक टेबल स्पून जितना घी और तीन टीस्पून तेल और इसी के अंदर शामिल करेंगे हमारे खड़े मसाले। खड़े मसाले अच्छे से भुन जाए। एक मीडियम साइज़ स्लाइस्ड ऑनियन इसे भी इसके अंदर शामिल करेंगे। और ऑनियंस को हमें अच्छे से ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ ये अच्छे से गल जाए काफ़ी होगा। एक पिंकिश कलर में इस तरीके से आ जाए तो हम हमारे मसाला इसके अंदर डाल देते हैं, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। इसे हम अच्छे से भून लेंगे, मसालों को अच्छे से भून लेंगे। उसी के अंदर शामिल कर रही हूँ पाव चम्मच जितना हल्दी, पाव चम्मच से भी थोड़ा कम ही डाला है मैंने। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ गोश्त और गोश्त के ऊपर शामिल कर रही हूँ नमक हस्ब ज़ायका। और मसालों को गोश्त को मिक्स करते हुए हमें इसे अच्छे से भून लेना है। गोश्त में मैंने यहाँ पर थोड़े से नलियाँ भी लिए हुए हैं और पाव के जी गोश्त है, पाव के जी नलियाँ हैं। और गोश्त अच्छे से भुन जाए तो हम एक चाय के चम्मच काली मिर्च पाउडर और पाव चाय के चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इन्हें भी हमें अच्छे से भूनना होगा। ये बेंगलोर में जो हरा मसाले का शेरवा बनाते हैं उसी तरीके से है, सिर्फ हमें हरा धनिया को इसके अंदर पीस कर नहीं डालना है, काट कर डालना है। उतना ही फ़र्क आता है mutton marag में। सारे मसालों को इस तरीके से अच्छे से भून लें। अच्छे से भून जाए तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे तीन टेबल स्पून जितना दही। इससे ज़्यादा दही इसके अंदर नहीं जाएगा। आप चाहें तो दही को स्किप भी कर सकते हैं। दही को भी मसालों के साथ मिक्स करते हुए हमें इसे अच्छे से भूनना होगा। यहाँ पर मसालों को भूनते भूनते दो मिनट हो चुके हैं और तेल भी अच्छे से रिलीज़ हो चुका है। अब इसके अंदर शामिल करेंगे पानी। पानी मैंने यहाँ पर आधा लीटर शामिल किया हुआ है। किनारों को साफ़ कर कर भी मैंने पानी डाला है। अब इसे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर रखते हुए कम से कम हमें एक चालीस मिनट तक अच्छे से गलाना होगा। और ये चालीस मिनट के बाद आपको बता रही हूँ, मरग अच्छे से पक रहा है और गोश्त भी हमारा अच्छे से गला हुआ लग रहा है। ये देखिए, सारे नलियाँ और गोश्त अच्छे से गला हुआ है। अब सबसे आखिरी में इसके अंदर शामिल करेंगे काजू और बादाम का पेस्ट। आप चाहें तो पिस्ते भी डालकर इसके अंदर अच्छे से पीस सकते हैं, इससे जायका अच्छे से निकल कर आ जाता है। और सभी चीज़ों को हमने ऐड कर दिया है। और कंसिस्टेंसी देखिए, इस तरीके की कंसिस्टेंसी होना चाहिए। अगर काजू और बादाम डालेंगे थोड़ा ग्रेवी और थिक हो जाती है। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पाव नींबू, एक सारा नींबू का पाव हिस्सा मैं इसके अंदर डाला है। और ऊपर से डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और बिल्कुल थोड़े से पुदीने के पत्ते। तो सारे इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर चले गए हैं। अभी हमें जो हमारा काजू और बादाम का पेस्ट है उसे अच्छे से पकाना है। और इसे पकते पकते 10 मिनट हो चुके हैं। ऊपर से तेल अच्छे से निकल कर आ चुका है। अभी इसे मैं आपको बता देती हूँ कि इसकी कंसिस्टेंसी किस तरीके की रहती है। तो इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके की रहती है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रहता, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं नहीं रहता है। तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है और परफेक्ट रेसिपी बनी हुई है। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी बनी थी। मैंने चूल्हे की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और इसे सर्व कर देते हैं। इसे हमने नान के साथ सर्व किया था। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी बनी थी। रेसिपी आपको पसंद आती हो तो इसे लाइक कर दे, अपने दोस्त अहबाब के साथ ज़रूर शेयर कर दे। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर दें और मुझे आगे बढ़ने में मदद करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।